सो हेलो मेरे प्यारे जिगर के टुकड़ों, कैसे हो आप सब? एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Sachi Arts में। सो, आज की वीडियो ना बहुत ज़्यादा खास होने वाली हूँ क्योंकि मैं पहली बार कुछ अलग सा ट्राई करने वाली हूँ। मतलब अभी तक मैंने पेंटिंग्स तो बहुत बार किए, लेकिन आज मैं करने वाली हूँ जो painting वो थोड़ी सी अलग है, क्योंकि मैं वो किसी पेपर या फिर किसी और चीज़ पर नहीं बल्कि करने वाली हूँ कैनवास बोर्ड पर। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। सो, आज मैं फर्स्ट टाइम करने वाली हूँ कैनवास के ऊपर painting और मैं बहुत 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 ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। सो, चलो फिर बिना देरी के स्टार्ट करते हैं।
सो, यहाँ पर सबसे पहले ले लिया है मैंने एक कैनवास बोर्ड, साथ ही साथ उठा ली अपनी मनपसंद पेंसिल। वैसे ये कैनवास बोर्ड ना मेरी मम्मी बहुत पहले सागर से लेकर आई थी, जिसे मैंने आज तक यूज ही नहीं किया।
जी।
सो, इससे पहले कि हम इसके ऊपर कोई कलाकारी दिखाएं, सबसे पहले हम एक रफ स्केच ड्रॉ कर लेंगे पेंसिल की हेल्प से। सो, मैं बना रही हूँ यहाँ पर प्यारे से और इजी से ganpati bappa, क्योंकि आज मैं कैनवास को पहली बार ही यूज करने वाली हूँ, इसलिए मुझे कुछ ज्यादा खास आइडिया नहीं है, इसलिए मैं इसके ऊपर सरल से सरल चीज बनाना चाहती हूँ, क्योंकि मुझे इनसे ज्यादा अच्छा कुछ लगा ही नहीं, क्योंकि जब शुरुआत ही विघ्नहर्ता से हो तो कोई विघ्न कैसे आ सकती है।
क्यों?
खैर, ganpati bappa का रफ स्केच कंप्लीट होने के बाद मैंने यहाँ पर बैकग्राउंड पेंट करना स्टार्ट कर दिया है। सो, बैकग्राउंड के लिए मैं यूज कर रही हूँ light sky blue, light blue और लाइट ग्रीन कलर, ताकि हमारा बैकग्राउंड एकदम निखर के बाहर आए। वैसे भले ही मैं आज कैनवास के ऊपर पहली बार ही पेंट कर रही थी, लेकिन सच बताऊं तो मुझे कुछ ज्यादा ऐसा डिफरेंस समझ नहीं आया। लेकिन कैनवास की मुझे सबसे अच्छी बात ये लगती है कि इसको बाद में फ्रेम वगैरह करवाने की कोई झंझट नहीं रहती, क्योंकि ये खुद ऑलरेडी एक फ्रेम टाइप का होता है।
सो
तो बैकग्राउंड कंप्लीट करने के बाद मैं सबसे पहले उनके कान को पेंट कर रही हूँ, जिसके लिए मैं यूज कर रही हूँ orange, red and brown colour का। देन तीनों कलर को अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि एक प्रॉपर और सुंदर सा कलर निकल कर आए। वहीं उनके फेस के लिए मैं यूज कर रही हूँ लेमन येलो कलर का, जिसे एक बार हम अच्छे से पूरे फेस पर अप्लाई कर देंगे। देन हाईलाइट के लिए हम यूज करेंगे ऑरेंज एंड रेड कलर का, ताकि एकदम शेडो वाला लुक आए और देखने में भी सुंदर लगे। साथ ही साथ हम रेड कलर से थोड़ी थोड़ी हाईलाइट भी कर देंगे ताकि हमारे ganpati bappa का कलर एकदम निखर के बाहर आए। वहीं ganpati bappa के वस्त्रों के लिए यूज कर रही हूँ मैं डार्क रेड कलर का, क्योंकि ये कलर हमारे स्काई ब्लू बैकग्राउंड के साथ एकदम परफेक्ट जाएगा। वैसे क्या आप सबको पता है ganpati bappa का जन्म कैसे हुआ? तो जिन्हें पता है बहुत अच्छी बात है, और जिन्हें नहीं पता चलो मैं बता देती हूँ। तो शिव पुराण के अनुसार एक बार माता पार्वती ने स्नान करने से पूर्व पूरे शरीर पर हल्दी का उपटन लगाया। इसके बाद जब उन्होंने उपटन उतारा तो उससे एक पुतला बना दिया और उसमें प्राण डाल दिए। इस प्रकार उनके पुत्र अर्थात गणेश जी की उत्पत्ति हुई। और फिर माता पार्वती स्नान करने चली गई, लेकिन गणेश जी को आदेश दे गई कि तुम द्वार पर बैठना और भीतर किसी को मत आने देना।
कि
तभी अचानक से भगवान शिव आ गए और पार्वती माता से मिलने की इच्छा जताई, लेकिन द्वार पर बैठे गणेश जी ने उन्हें उनसे मिलने ही नहीं दिया, ना ही उन्हें भीतर जाने दिया, जिससे भगवान शिव को काफी क्रोध आ गया और फिर गणेश जी और भोलेनाथ के बीच हुआ घमासान युद्ध, जिसमें क्रोधित शिव जी ने अपने त्रिशूल से बालक गणेश का सिर धड़ से अलग कर दिया। और जब यह बात माता पार्वती को पता चली तो वह रोने लगी और उन्होंने प्रलय करने का निश्चित कर लिया। फिर सभी देवी देवता काफी घबरा गए कि तभी गरुड़ जी से भोलेनाथ ने कहा कि जाओ उत्तर दिशा में जाओ और जो भी माँ अपने पुत्र की तरफ पीट करके सो रही हो उसका सिर ले आओ। लेकिन काफी देर खोजने के बाद उन्हें कोई भी ऐसी माँ नहीं मिली कि तभी उनकी दृष्टि पड़ी एक हथनी पर जो अपने बच्चे की तरफ पीट कर कर सो रही थी। तो बस फिर क्या था, उन्होंने उस बच्चे का सिर काटा और लेकर आ गए माता पार्वती के समक्ष और फिर हाथी के बच्चे का सिर लगा दिया गणेश जी के धड़ में, जिससे वह पुनः जीवित हो गए, जो देखकर माता पार्वती बहुत खुश हुई और फिर सभी देवताओं ने उनकी स्तुति की, साथ ही साथ उन्हें देवों का अध्यक्ष भी घोषित कर दिया। तो कुछ इस प्रकार हुआ हमारे प्यारे ganpati bappa का जन्म। वैसे ये कहानी किस किस ने सुन रखी थी कमेंट में जरूर बताना और हाँ, ganpati bappa लिखना बिल्कुल मत भूलना। और इसी के साथ ये रहे पिछले हफ्ते के शाउट आउट के विनर्स। वैसे आपको पता है ना कि शाउट आउट के लिए क्या करना होगा। खैर ज्यादा तो आपको कुछ नहीं करना, बस करना है वीडियो को लाइक, चैनल को subscribe और प्यारे से कमेंट के साथ सही आंसर देना है बस। और इसी के साथ आज का क्वेश्चन है कि इस सीजन का बिग बॉस OTT 3 कौन होस्ट कर रहा है। तो लो जी, बातों ही बातों में हो गए हमारे ganpati bappa तो तैयार, लेकिन यार ये मुझे कुछ सूने सूने लग रहे थे तो मैंने क्या किया, व्हाइट जेल पहन लिया जिससे इनमें प्यारी सी डिजाइन निकाल दी, जिससे तो भाई साहब इनकी खूबसूरती में चार चांद लग गए। साथ ही साथ बैकग्राउंड में भी छोटे छोटे से फूल बना दिए। और एक खास बात बताऊं, मैं ना इन्हें गिफ्ट करने वाली हूँ अपने भाई को, क्योंकि है उसका बर्थडे, तो मैंने सोचा यार इनसे अच्छी गिफ्ट कोई हो ही नहीं सकती। और इसी के साथ हो गए हमारे प्यारे ganpati bappa की painting तैयार। तो चलो अब जल्दी से आप भी फटाफट से इनके दर्शन कर लो और मुझे बताओ कि आपको ये कैसे लगे, क्योंकि मुझे तो ये बहुत सुंदर लगे।
सो आई होप आप सबको वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पे पहली बार हो तो subscribe कर देना और बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना। सो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye, love you all.